आप सभी को नमस्ते। मैत्री बोध की इस परिवर्तन की कक्षा के साथ हम सभी आगे बढ़ रहे हैं और हम खास तौर पे जो भी सिखाते हैं वो आप ऐसा समझे कि वो आध्यात्मिक जगत का एबीसीडी है। पहले कुछ कदम जो ज्ञानी है, पंडित है या जिन्होंने ग्रेजुएशन कर लिया है स्पिरिचुअलिटी में, उनके लिए शायद ये कक्षा जो है उतनी मदद नहीं पहुंचा पाएगा या सहायता नहीं कर पाएगा जब तक आपको कुछ रिवाइज नहीं करना है। पर जो शुरुआती तौर पर है, जो अभी अपनी आध्यात्मिक यात्रा में शुरुआत कर चुके हैं, जो एबीसीडी सीख रहे हैं, उनके लिए ये परिवर्तन की कक्षा है। तो आज का जो विषय भी है वो विषय भी इसी प्रकार का है कि हम जो भी चाहते हैं जिंदगी में प्राप्त करने के लिए, उसके पीछे का कारण क्या है, प्राप्ति होती कैसे है, या संकल्प से सिद्धि की यात्रा वो होती कैसे है। अब इसके लिए आप बहुत कुछ कर सकते हैं, पर आज विशेषतः हम एक विशेष बात करेंगे और वो क्या है, क्या करने से हमें प्राप्ति होती है या सिद्धि मिलती है। हम ये मानते हैं कर्म करने से प्राप्ति होती है, तो आप अच्छे कर्म करते रहें, अच्छा काम करते रहें, अच्छे विचार रखें, जिससे कि आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। पर आज हम एक कदम आगे बढ़ेंगे और थोड़ा सा उसे डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे कि क्या सिर्फ कर्म करने से ही सब कुछ मिलता है क्या? जो भी आप प्राप्त करना चाह रहे हो, क्या वो सिर्फ कर्म करने से ही मिलेगा? अब कर्म मतलब उठना, बैठना, देखना, सोचना, बात करना, पढ़ना, या जो भी आप रोज नित्य कर्म करते हो, तो क्या उन कर्मों के द्वारा क्या आप अपने फल को प्राप्त कर सकते हो क्या? हम ये कहते हैं कि ये जो सारे कर्म हैं उसमें ऐसे कुछ विशेष कर्म है जो आप रोज करते हैं, प्रतिदिन करते हैं, तो फल की प्राप्ति जो होने वाली है आपकी जिंदगी में, वो संपूर्णतः आधारित होता है जो आप रोज करते हैं, प्रतिदिन करते हैं। और जो भी आप प्रतिदिन करते हैं, इसे समझेंगे आप, आप जो भी प्रतिदिन करते हैं उसी को साधना कहते हैं। अब साधना ये जो शब्द है हम कई बार आध्यात्मिक जगत के साथ ही देखते हैं, पर हम आपसे ये कह रहे हैं कि आप जो भी रोज करते हैं वो साधना ही है। जैसे किसी एक विशेष व्यक्ति के साथ रोज बात करना साधना है, विशेष प्रकार का पुस्तक रोज पढ़ना साधना है, पढ़ाई करना साधना है, कुछ चित्र देखना रोज वो भी एक साधना है। आप जो भी रोज करते हैं, अच्छा या बुरा, वो सब साधना है। जो भी प्राप्ति होने वाली है आपकी जिंदगी में, वो पूर्णतः आधारित है आपके साधना के ऊपर। अगर हम इसे ऐसे भी देखते हैं कि कुछ लक्ष्य है ही नहीं, क्या प्राप्त करना है, अगर आपने अपने मन में सोचा भी नहीं है, तो आप इसे ऐसा देखिए कि आप जो रोज कर रहे हैं, जो भी काम प्रतिदिन लगातार करते जा रहे हो, उसी के अनुसार आपको फल मिलने वाला है या उस प्रकार से आपकी जिंदगी में अनुभव बनने वाले हैं। अब जैसे मानो कि अगर आप रोज किसी से विवाद कर रहे हैं, किसी के साथ आपका अनबन हो रहा है और रोज आपकी ये क्रिया चलती जा रही है, सुबह उठ के किसी अपने व्यक्ति के साथ या आस पड़ोस में किसी के साथ, अगर वो आदत ही बन चुकी है गुस्सा करना, क्रोध करना और रोज विवाद करना, अगर ये आपके भीतर हमेशा से ही चलते आ रहा है, उससे आपको उसी प्रकार का फल प्राप्त होने वाला है। आपको वो विवाद जो है, विवाद का ही एक रूप आपके लिए फल बन के आने वाला है। तो आप ये सोचिए कि आप क्या करने वाले हो, पहले इसे निर्धारित कीजिए, ये मेरा लक्ष्य है। जो भी हम क्रिया करते हैं या प्रतिक्रिया करते हैं वो कर्म है, तो उस कर्म के भीतर रोज लगातार करते रहोगे जो भी क्रिया, वो साधना है, उस साधना के अनुसार ही फल प्राप्ति होने वाली है। आप किसी एक बैंक में जाते हैं और रोज पैसे निकालते हैं, रोज सौ रुपये आपने अपने बैंक से निकाला, तो एक साल के बाद क्या होगा, आपके बैंक में कुछ बचने वाला है नहीं। दूसरी क्रिया, आप रोज बैंक में सौ रुपये अगर आप जमा कर रहे हैं, उसका फल क्या होगा, बैंक में और ज्यादा पैसे मिलेंगे। तो ये साधना इसी प्रकार से है, अच्छा करने से और अच्छा मिलने वाला है, पर रोज लगातार प्रतिदिन, और बुरा करते हैं रोज लगातार प्रतिदिन, तो वैसे ही आपको फल मिलने वाला है। आज जैसे हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर आप मेरी बात सुन रहे हैं, इस परिवर्तन की कक्षा के साथ आप काफी समय से जुड़े हैं, तो ये आपकी साधना बन जाती है।
हर हफ्ते एक बार हम मिलते हैं, आप हमसे कुछ सुनते हैं, उसी प्रकार से आप अपने जीवन में आगे बढ़ते हैं। ये भी एक साधना है। कुछ महीनों के बाद, कुछ सालों के बाद आपको इस साधना का बहुत अच्छा फल मिलने वाला है। तो ध्यान रखिए, आज जो आज का सूत्र है उसे आपको ध्यान में रखना है कि मुझे अपनी जिंदगी में अगर परिवर्तन लाना है तो एक साधना, अच्छी साधना रोज लगातार कुछ ना कुछ करते रहना है। और सूत्र आज का हमें क्या कहता है? सूत्र ये कहता है, करो एक साधना, करो एक साधना। करो मतलब कर्म, कर्म कैसे हो? एक साधना, एक ही कर्म रोज करना है। करो एक साधना, पाए फल मन चाहा, पाए फल मन चाहा। अगर आप अपने कर्म रोज एक ही प्रकार के करते हो, विशेषतः जो आपका लक्ष्य है उसके अनुसार, तो आप जिसे चाहते हो, जो प्राप्त करना चाहते हो, वो आपको जरूर मिल जाएगा। करो एक साधना, पाए फल मन चाहा। इसे अपने भीतर आप पूरी तरह से रख लें, याद करें और इस हफ्ते इसी के अनुसार आप आगे बढ़ें। कुछ प्रश्न है इसके ऊपर आप जरूर पूछ सकते हैं, कुछ शंका है जरूर आप पूछ सकते हैं। हम फिर से और एक अच्छे विचार के साथ अगले हफ्ते मिलेंगे। आप सभी का कल्याण हो, आप सभी का मंगल हो। नमस्ते।
ABP news आपको रखे आगे।